The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग आपकी आगामी pet2022 की परीक्षा के लिए प्रत्येक टॉपिक के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने जैन धर्म और बौद्ध धर्म का पहला लेक्चर सॉल्व किया है और यह जैन धर्म और बौद्ध धर्म का दूसरा वीडियो लेक्चर है। आपको जितने भी प्रश्न यहाँ पर कराए जा रहे हैं, इससे बाहर परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं आएगा। आप पूरे वीडियो लेक्चर को देखिए, इनमें से कोई ना कोई प्रश्न आपकी परीक्षा में ज़रूर फंसेगा। और आपकी जानकारी के लिए यहाँ बता दें कि पैट की परीक्षा में सामान्य ज्ञान के जो टोटल 50 प्रश्न आते हैं, उनका हम लोग टॉपिक वाइज सॉल्व कर रहे हैं, यानी कि प्रत्येक टॉपिक के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। डेढ़ महीने का हमारा टारगेट है, डेढ़ महीने में आपका पूरा सिलेबस ख़त्म कर दिया जाएगा। तो डेढ़ महीने तक अगर आप, आप हमारे साथ बने रहते हैं तो समझ लीजिए कि आपके 50 में से कम से कम 40 से 45 नंबर जरूर आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैन धर्म और बौद्ध धर्म का अपना दूसरा लेक्चर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने पहले प्रश्न को। तो इसमें से हमारा पहला प्रश्न है, महा जो गौतम बुद्ध थे उनका जन्म कब हुआ था? तो भगवान गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है, सबको पता है, इसका आपको भूलना तो बिल्कुल भी नहीं है। इनका जो जन्म हुआ था वो ईस्वी पूर्व 663 ईस्वी पूर्व में हुआ था। आपको क्या करना है कि जो भी विकल्प आपको सही लगे उसको कमेंट बॉक्स में लिखते चलिएगा। इससे क्या होगा कि आपको सारे प्रश्न रट जाएंगे और इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न पेपर में नहीं आएगा, इसकी गारंटी हम ले रहे हैं। तो गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था ये भी आपको बताना है। तो 38 नंबर में इसको याद रखिएगा, इनका जो जन्म हुआ था वो लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। इनमें से कौन बुद्ध की धात्री माँ थी, यानी कि धात्री माँ उनको जिन-, जिन्होंने पालन पोषण किया था। तो गौतम बुद्ध का जो पालन पोषण किया था उनकी मौसी ने किया था। तो उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था म-, महाप्रजापति गौतमी। तो गौतमी के नाम से इन्हें जानिएगा। विकल्प डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? तो कोलीय वंश, कोलीय वंश से संबंधित थी। आपका विकल्प डी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, फटाफट हम लोग प्रश्नों को आंसर बताते चलेंगे, आप फटाफट इसका रिवीजन करते चलिए। 41 नंबर में निम्नलिखित में से कौन सा बुद्ध का दूसरा नाम है? तो बुद्ध का दूसरा नाम पार्थ, मिहिर, प्रच्छन्न, इनमें से कुछ भी नहीं है। तो भैया बुद्ध का कोई भी दूसरा नाम नहीं है, यानी कि विकल्प डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। 42 नंबर पर बढ़ते हैं। बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाविनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है? तो म-, महाविनिष्क्रमण के नाम से जिस घटना को जाना जाता है वो है उनका गृह त्याग। आपका यहाँ पर विकल्प सी बिल्कुल सही रहेगा। बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो उनके जो वंश का नाम था वो शाक्य वंश से संबंधित है। विकल्प सी आपका बिल्कुल सही है। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला पर-, प्रवचन, जिसको हम लोग धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं, ये कहाँ पर दिया था?
तो पहला प्रवचन दिया था भैया सारनाथ में, आपका विकल्प बी बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर के प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन सा अशोक का अभिलेख है जिससे इस बात की पुष्टि होती है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो इसकी पुष्टि किससे होत, होती है भैया? तो यहाँ पर आपका जो डी वाला विकल्प है, रुम्मिन देई का जो अभिलेख है उससे इस बात की पुष्टि होती है कि भगवान गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। आगे बढ़ते हैं छियालीस नंबर के प्रश्न पर। निम्नलिखित में से किस एक राजा के अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? अब देखो यही घुमा फिरा के प्रश्न है। तो ये जो है अभिलेख किसने बनवाया था? सम्राट अशोक ने बनवाया था। विकल्प ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। और इसी का जो है दूसरा रूप ये आपका पैंतालीस नंबर का प्रश्न दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अपने सैंतालीस नंबर के प्रश्न पर। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति कौन था? तो अंतिम व्यक्ति का नाम है सुभद्र। विकल्प डी यहाँ पर बिल्कुल सही। अलार कलाम कौन थे? तो भैया अलार कलाम कौन थे? तो भगवान गौतम बुद्ध के गुरु का नाम है अलार का कलाम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ पर बिताई थी? तो अंतिम जो वर्षा ऋतु थी भगवान बुद्ध ने वो वैशाली में बिताई थी। विकल्प भी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। बुद्ध कौशाम्बी किसके शासनकाल में आए थे? तो कौशाम्बी आए थे उदयन के शासनकाल में। विकल्प भी यहाँ पर बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं। गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त किया था? तो निर्वाण की प्राप्ति उन्हें कुशीनगर में हुई थी। विकल्प ए यहाँ पर बिल्कुल आपका सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं फिफ्टी टू नंबर पर। कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंध नहीं है? तो गौतम बुद्ध से संबंधित जो स्थान है वो पावापुरी नहीं है। पावापुरी जैन धर्म से संबंधित है, महावीर स्वामी से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं। भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगति कहाँ पर हुई थी? तो जो पहली बौद्ध संगति हुई थी भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद, तो वो होती हुई थी राजगृह में। आपका जो विकल्प पहला वाला है ये विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? तो बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वो 400 आपका कौन सा सही रहेगा? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुई थी। पहला विकल्प आपका यहाँ पर सही रहेगा। बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्यों में से कौन एक प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत की व्याख्या करता है? तो इसकी जो व्याख्या करता है वो द्वितीय करता है। यहाँ पर विकल्प भी आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए आपका आंसर शीट यहाँ पर दिया गया है। आपको पीडीएफ के लिए परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी, ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने छप्पन नंबर के प्रश्न पर। एक मिनट का समय दीजिए, इसको हम लोग थोड़ा सा पहले एडजस्ट कर लेते हैं। हाँ ठीक है, ठीक है। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या से क्या अभिप्राय है? तो त्रिरत्न से क्या अभिप्राय है ये आपको बताना है। और यहाँ त्रिरत्न जो माने गए हैं वो बुद्ध, धर्म और संघ माने गए हैं। विकल्प भी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं अपने 57 नंबर के प्रश्न पर। इसमें आपको क्या करना है भैया कि बौद्ध धर्म से गौतम बुद्ध से संबंधित जो उनके प्रतीक हैं उनके जोड़ा मिलाना है। ठीक है, तो क्या सही होगा, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले जन्म, जन्म को क्या माना गया है? जन्म को भैया कमल माना गया है। ठीक है, प्रथम प्रवचन, तो जो पहला उपदेश दिया था उसको क्या माना गया है? उसको माना है धर्म चक्र परिवर्तन, अभी हम ऊपर पढ़ चुके हैं। महाबोधि को क्या माना गया है? बोधि वृक्ष, यहाँ से इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और त्याग को क्या माना गया है? घोड़े का सूचक प्रतीक माना गया है। इस प्रकार आप देखेंगे तो यहाँ पर जो डी वाला विकल्प दिया गया है, ये चार दो एक तीन, ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। इसमें भी आपको जोड़ा ही मिलाना है। निम्नलिखित राज्यों में से किनका संबंध बुद्ध के जीवन से था? तो बुद्ध के जीवन से किसका संबंध था? अवंती, गांधार, कौशल और मगध। तो किसका संबंध था? तो यहाँ पर जो तीसरा वाला आपको दिख रहा है कौशल, इसका संबंध आपका बुद्ध से था। और मगध में तो गौतम बुद्ध उपदेश देते ही रहते थे। इस प्रकार आपका तीन और चार यानी कि विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए निम्न में से किसे नामित किया था? तो अपनी मृत्यु के जब होने वाली थी गौतम बुद्ध की, तो उन्होंने किसी को भी नामित नहीं किया था, यानी कि यहाँ पर जो आपका सही रहेगा वो डी वाला सही रहेगा, उनमें से किसी को भी नामित नहीं किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साठ नंबर के प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ का प्रमुख होना चाहता था? तो उसका नाम है देवदत्त। पहला विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। सारनाथ वह पवित्र स्थान जहाँ भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, किस शहर के नज़दीक है? तो सबको पता है भैया जो सारनाथ है वो बनारस के नज़दीक है। विकल्प डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। क्षणिकवाद के प्रतिपादक कौन थे? तो क्षणिकवाद के जो प्रतिपादक थे भगवान बुद्ध थे। विकल्प ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। अष्ट अष्टांग मार्ग की संकल्पना किसका अंग है?
तो अष्टांग मार्ग की जो संकल्पना है वो धर्मचक्र प्रवर्तन सूत्र की विषय वस्तु का अंग है, यानी कि आपका विकल्प डी यहाँ पर बिल्कुल सही दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। त्रिपिटक क्या है? तो त्रिपिटक के बारे में जानते रहिए, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है ये। यह बौद्ध एक ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के उपदेशों का संग्रह किया गया है, त्रिपिटक उसका नाम है। आगे बढ़ते हैं पैंसठ नंबर के प्रश्न पर। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? देखो अभी अभी तो ऊपर पढ़ा है, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, विकल्प डी यहाँ पर सही रहेगा। छियासठ नंबर पर बढ़ते हैं। भारतीय इतिहास के संबंध संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन भावी बुद्ध है जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होंगे? चलिए कौन है यहाँ पर? मैत्रेय, विकल्प सी आपका बिल्कुल सही रहेगा। अनात्मवाद जो सिद्धांत है उसके प्रतिपादक कौन है या किस धर्म से संबंधित है? तो यह बौद्ध धर्म यानी बौद्ध दर्शन से संबंधित है। कौन सा सिद्धांत है? अनात्मवाद। ठीक है, तो इसको जानकारी में रखे रहिएगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। संसार अस्थिर और क्षणिक है, यह निम्न में से किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है भगवान बुद्ध से, विकल्प ए आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 69 नंबर के प्रश्न पर। निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं? तो संघ जीवन के जो नियम हैं वो कहाँ पर लिखे गए हैं? तो वो लिखे गए हैं विनय पटक में। इसको हम लोग विनय पिटक यहाँ पर लिखा गया है, विकल्प आपका बी बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, एक बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है मंझिम निकाय। तो मंझिम निकाय जो ग्रंथ है वो किस भाषा में लिखा गया है? तो ये लिखा गया है आपका पाली भाषा में, विकल्प बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। गंध तिंतु जातक कथा किस भाषा में लिखी गई है? तो गंध तिंतु जो जातक कथा है वो पाली भाषा में ही लिखी गई है। बौद्ध धर्म के अधिकांश जो ग्रंथ हैं वो पाली भाषा में लिखे गए हैं। आगे बढ़ते हैं sixty two seventy two number के प्रश्न पर। किस बौद्ध मूल ग्रंथ में मौर्य सम्राट अशोक का विवरण प्राप्त होता है? तो अशोक के बारे में कहाँ पर बताया गया है? तो अशोक के बारे में बताया गया है अभिधम्म पिटक में। तो अभिधम्म पिटक आपका कहाँ पर है? विकल्प सी में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं सेवेंटी थ्री नंबर के प्रश्न पर। स्तूप और चैत्य निर्माण के निर्देश तथा उसमें स्थापित करने के लिए बुद्ध के अवशेषों को लेकर विवाद का विवरण कहाँ पर मिलता है? तो इसका जो विवरण मिलता है आपका विकल्प सी सही रहेगा, महापरिनिर्वाण सूत्र से इसका विवरण प्राप्त होता है। आगे बढ़ते हैं चौहत्तर नंबर के प्रश्न पर। निम्न में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन संकलित हैं?
तो इसके लिए कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? इसके लिए जो विकल्प सही होगा वो सुत्त पिटक सही होगा, विकल्प डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार से इस प्रैक्टिस सेट के हम लोगों ने अपने प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है। इसके आगे के प्रश्नों को हम लोग अगले प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करेंगे। आप सभी लोग इसी प्रकार से वीडियो देखते रहिए और इनमें से कोई भी आपका प्रश्न छूटने नहीं पाएगा, इन्हीं में से कोई ना कोई प्रश्न आपकी परीक्षा में जरूर आएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।